त्रणिल दिखो नय याटोपिक चालो करेंगे हैं आपन है लाक्त्रो केमस्टी केमस्टी वैं दूत्रसाइन है थे फ्रेफ है उत्ह ठुश्च वधूत रसायं क्या होता भाई जिसमें हपन क्या करेंगे अनेजी के बचल चलिए करेंगे है कि हुभ़जा एक रूप से दूसavo may कै से चेंज होती है उसके वारे में वानवेधुत्र सायं में क्या करेंगे चलिक करेंगे जैसे जैसे definition क्या लेख सकते हैं इसमें कोई डिवाइस है यह क्या है एक डिवाइस है अपने पास एक चैप्टर है बिल्कुल हर चैप्टर एक एक एनर्जी होती है अपने पास क्यामिकल एनर्जी कौनसे एनर्जी है इस रसाइनी कुपजा क्या है चैप्टर एक लेख देते हैं इलक्टरिकल एनर्जी वैदो तोड़्जा और इसका रसाइनी कुपजा रसाइनी कुपजा तो यह डिवाइस में अपन जो सेल पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे वैदो त्रासाइनीक सेल वैदो त्रासाइनीक सेल क्या होता है इलक्टरो केमिकल सेल क्या होगा यह जब एक डिवाइस है यह डिवाइस मैंने क्या बोला यह डिवाइस ही वो सेलर जो क्या करेगी केमिकल एनर्जी को कनवर्ट करेगी किसमें कि विदोत और जाम और जब यह विदोत और जाएस डिवाइस के किसमें कनवर्ट हो जाएगी क्यामिकल और यह क्यामिकल एनर्जी में उसे अपन क्या करते हैं वैदो त्रासाइनीक सेल मतलब रासाइनीक उर्जा का वैदोत उर्जा में और विदोत उर्जा का रासाइनीक उर्जा में परिवर्दन क्या कर लाता है वैदोत रासाइनीक सेल इसमें आपन दो टाइप के सेल पढ़ने वाले एक होगा electrical cell वैदूत अपगटे cell और दूसरा होगा galvanic cell इनके बारे में अलग अलग पढ़ेंगे पहले लिख लीजिए आप दो परकार बोला ना एक वैदूत अपगटे और दूसरा galvanic galvanic cell दो परकार के cell होते हैं अलग अलग पढ़ेंगे उसके अंदर तो chemical energy converted into electrical energy and electrical energy converted into chemical energy are called electrochemical cell तो इसमें यही परिवर्तन अपन देखेंगे change देखेंगे उर्जा का change देखेंगे electrochemistry में कि किस तरीके से कैसे हो रहा है अब हमने का कि इसके अंदर आपन क्या पढ़ेंगे पहला आपन sale का part पढ़ेंगे दूसरा इसके अंदर आपन conductance पढ़ेंगे चाल लगता क्या पढ़ेंगे चाल लगता और थर्ड आपन इसमें पढ़ेंगे battery पढ़िया आपनी इसमें lead battery पढ़ियोगी fuel cell पढ़ा होगा आपने lead cell पढ़ा होगा TBSO4 वाला lead cell की equation आती है आपके board में पूरा lead cell representation आता है क्लियर है यह लिखिया है सबने देखिया है अब हमने कहा कि cell कितने type के होते हैं यह कौन सा cell है biology वाला cell नहीं है biology में भी cell ऐसे लिखते है और शी का यह क्या है cell कितने परकार के बताए है हमने अभी दो परकार एक जो cell होता है वो हमने कहा कि कौन सा होता है भैदूत अपकटे cell कौन सा होता है और दूसरा हमारा होता है हाएगज लिखते हैं और एलेक्ट्रोलाइटिक सेल एलेक्ट्रोलाइटिक सेल एलेक्ट्रोलाइटिक सेल कौन से होंगे विटा जो कौन सी उर्जा को किसमें चेंज करेंगे जो विदू तुर्जा को किसमें चेंज करेंगे राज सायनी उर्जा में वह है सेल जो विदू तुर्जा को फिर्जा को रासाइनी कुर्जा में परिवर्तित करते हैं परिवर्तित करते हैं उन्हें क्या कहते हैं वैदूत आपकटे सेल इंगलेस में लिख लिया आपर एपके यह lastrikal energy convert to chemical energy are called electrolytic cell next दए देखो galvanic cell क्या होगा गैलवैनिक सेल वो हुगा जो क्यामिकल एनरजी को, बोले तो रासाइनी कुरजा को, रासाइनी कुरजा को, वीधु तुरजा में, परिवर्तित कर देता है, उन्हें कौन सा cell कहते हैं galvanic cell इसके इंदर यूद एक anode होता है और एक cathode होता है क्या होता है एक anode हो और एक cathode होगा जब battery बनाएंगी तो उसमें cell होगा उसमें positive होता हो यूद एक negative होता है अब positive और negative कैसे लेंगे जैसे इसकी बात करूँ मैं इसमें एनोड और एक क्या होगा कैथोड उधर भी क्या होगा एक एनोड होगा और एक कैथोड होगा अगर मैं एनोड और कैथोड की बात करूँ तो इसके अंदर इलाक्ट्रोलाइटिक सेल के अंदर जो एनोड होता है वो हमेशा पॉजेटिव होता है कैसा होता है पॉजेटिव होता है और कैथोड होता है वो कैसा होता है नेगेटिव होता है याद रखना हमेशा बसे एनोड पॉजिटिव होता है लेकिन गेलवेनिक सेल के अंदर जो एनोड होता है वो कैसा होता है नगेटिव होता है माइनस होता है नगेटिव होता है और जो कैथोड होता है वो कैसा होता है पॉजिटिव होता है यह क्यों होता है हम जब गेलवेनिक सेल पढ़ेंगे तो उसका explanation देंगे पर अब भी आपको यह differences करवा रहे हैं जिसमें आपको identify हो जाए कि कौन सा electrolytic cell होता है और कौन सा chemical cell होता है next अगर इसके अंदर देखें बड़ाइब होता है spontaneous process यह कैसा होता है spontaneous process तो यह होगा non spontaneous non spontaneous का मतलब है कि इसको काम करवाने के लिए तो वैदुत अपकटे सेल है अगर आपको उसको काम करवाना है तो भाई यह energy आप उसको देंगे जैसे मेरे पाल यह सेल है यह container इसमें दो electrode लगाए मैंने तो इसको काम करवाना है तो आपको क्या करनी पड़ेगी इसको बाहर से energy प्रोवाइड करवानी पड़ेगी तब तक इसको आप electrical energy बाहर से नहीं देंगी तब तक यह सेल काम नहीं करेगा spontaneous का मतलब होता है जो खुझ से हो जाए जो बिल्कुल spontaneous वह होता है जो अपने आप हो जाए खुझ से हो जाए तुरंत हो जाए तो galvanic cell ऐसा सेल है इसको बाहर से आप उसको चालू करने के लिए आपको बाहर से energy नहीं देनी पड़ेगी वह अपने आप ही चलेगा कैसे चलेगा वह प्रोसेस आप से खेंगे तो तीन आतो直接 पहुत से बाशे पड़ा एल्च्रोकेमिकल सेल जो क्या होता है ऐसे लेक्रीकल sync डूप अब्सक्राप थातें धोपने पर exists यक वण वह पते हैं जो एलेक्ट्रो नाइटिव करते हैं एलेक्त्रो लाइनघी के अंदर जो में सब्सक्राइब मचले ह transform ध्रक किशोऱएूरी ध्र उन्स्ला कान qu इलेक्ट्रो लाइनिक पॉस्ट्टिव औरII नजेटिव होगा बाट गैलवैनिक सेल में जो एनोड होता है वो नेगेटिव होगा और कैथोड होगा वो पॉसिटिव होगा चैमिकल एलेक्ट्रोलाइटिक सेल है वो कैसा होगा नॉन स्पॉंटेनियस प्रोसेस है अगर उसको आपको काम करवाना है तो उसके लिए आपको एनरजी बहाद से प्रवाइड करवानी पड़ेगी और जो गैलवैनिक सेल है वो इसको आप उर्जा प्राप्त कराने की ज़रुत नहीं है वो अपने आप काम करेगा ठीक है क्लियर है ब हके है लिए अब इसके उन्दर हम देखेंगे कि जैलवैनिक सेल कैसे काम करता है तो देखो इसमें दो कंटेनर लेंगे पहले सबसे पहले इसका सेट अप तैयार करेंगे सबसे पहले क्या करेंगे इसकी बनावट आपके पूरा बड़ा कुशन आएगा तो सबसे पहले आपके उसकी बनावट लिखनी पड़ेगी क्या लिखनी पड़ेगी बनावट के अंदर बेटा इसके अंदर क्या लेंगे अपन दो कंटेनर लेंगे क्या लेंगे तो कंटेनर लेंगी ओपन वाला का है अच्छाने ठीक हम बना देते हैं एक कंटेनर इदर लेंगी है आप दो कंटेनर ले लिए मैंने इन कंटेनर के अंदर बटा इसके अंदर मैंने solution डाल दिया ZNSO4 का किसका डाल दिया ZNSO4 का solution मैंने इसके अंदर फिल किया ZNSO4 का solution और इसके अंदर मैंने और एक में copper sulfate का solution ठीक है आप देखिए आप यहाँ पर मैं एक electrode लूँगा यहाँ पर मैंने electrode लिया एक जिसमें जिसका solution है उसी का electrode लेंगे तो मैंने यह electrode ले लिया ZNK का कैसा है ZNK electrode क्या लिया बटा ZNK electrode और इसमें मैं कैसा electrode लूँगा यह पर इलेक्ट्रोड कैसा लिया मैंने copper electrode ठीक है और इन दोनों को मैंने बड़ा बने लिया इन दोनों को मैंने क्या कर दिया एक wire से connect कर दिया और बीच में galvometer या वर्ट मेंटर अपन लगा सकते हैं reading के लिए यहां तक किसी को कोई problem है क्या नहीं है इतना से टर तयार हो गया हुए है अब क्या होगा जब मैंने zinc sulfate का solution लिया तो electro chemical series होती है उसके अंदर जो zinc होता है वो more reactive होता है comparison to copper और जो ज़्यादा reactive होता है किरिया सील होता है उसका होता है oxy current क्या होता है oxy current oxy current का means क्या होता है कि जब वो क्या चला जाए उसका oxidation number increase हो जाए जैसे यह M था यह किस में चला गया बेटा M plus में oxidation number 0 से किस में गया plus 1 में तो इसका oxygen में वर्दी होई तो इसका oxygen होगा तो इधर क्या होगा जो z जेडेन है इस solution के अंदर क्या पढ़ा है zinc पढ़ा है अरे zinc पढ़ा है ना तो zinc क्या करेगा बटा यह जो zinc है वो z N plus 2 में जाएगा किस में जाएगा z N plus 2 में और जब अब 2 में जाएगा तो यह दो electron क्या करेगा निकालेगा क्या करेगा यह सारे के सारे electron इसके पास आजाएंगे इस रोड के हैं जो इलाक्ट्रोड लगाया मैंने तो ये इलाक्ट्रोड जब इसके आज पास आए तो कैसा चार्ज हो गया ये जो इलाक्ट्रोड कैसा चार्ज negatively starts कैसा हो गया और जब इसका oxidation होता है oxidation कहा होता है बया अरे oxidation किस पे होता है मिशा ये बात याद रखना oxidation होता है anode पे किस पे होता है याद कैसे रखोगे जब विजे लोकेस को बुलाएगा ओई विजे इदर आ कौन बलेगा OA मतला बे anode पे क्या होगा बेटा जी oxidation होगा oxykaran होगा तो anode लिख दूम है इदर इदर मेरा क्या है anode और बेटा मैंने बोला कि इस road पे कैसा चार्ज हो गया negative अरे जब zinc zinc plus में 2 जा रहा है ओक्सी करन हो रहा है तो negative चार्ज आया है ना तो रिंग के चारों तरफ क्या आ गया negative चार्ज आ गया और ये road negatively चार्ज हो गई इसलिए galvanic cell के anode पे कैसा चार्ज होता है negative चार्ज होता है अब आपको पता है बया जब electron क्या करेंगे ये electron push up करेंगे इदर तो जाएगा electron इदर गया electron electron जाएगा इसके पास हमने कहा कि copper क्या करता है reduction करता है copper क्या करता है तो copper यह copper plus two में है विच्चा और ये किसमें जाएगा plus two electron गेन करके ये किसमें जाएगा copper solid में चला जाएगा तो यह electron ले रहा है इदर क्या कर रहा है electron ले रहा है मतलब इसके solution में कैसा चार्ज हो गया electron तो ले रहा है तो इसकी road पे सब कैसे चार्ज हो गया वे copper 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 plus copper plus था अभी कोई electron है क्या तो इसकी जो road हो गई वो कैसे चार्ज हो गई positively charge और ये इसको कैफोड पे क्या होता है अरे रिडक्षन होता है तो ये ज गउरी पहली रिडक्षन और ये नग्योंठा कैसा हो गया इसका positively बना पाॉज़ी चार्ज तो से टप लिए इसमें zn o4 और का solution लिया इसमें zinc road लगाई इसमें copper road लगाई zinc का oxidation होता है क्योंकि zinc का दिक क्रियासील है copper की तुला में और जो ज़्यादा क्रियासील होते है ना उनका oxygen होता है और यह oxygen हो गया तो दो electron lose किये इसने वो इसकी ring के चारो तरफ आए तो इसका solution कैसा charge है भया positively charge है मतलब solution में किसके आइंस बढ़ गए इदर और जेड़न की आइंस बढ़ गए ना जेड़न जेड़न प्लस टू हो गए ना आप जगए मतलब जेड़न ज्यादा यहाँ पे SO4 से और उधर क्या ज्यादा है उधर copper में चेंज हो रहा है वो तो इदर SO4 आइंस ज्यादा है इससे copper से ठीक है अब क्या होगा क्या यह circuit complete है क्यों complete नहीं है क्योंकि थोड़ी देर बाद में मैंने कहा यह zinc 2 प्लस प्लस में जा रहा है zinc क्या हो रहा है यह खतम हो रहा है थोड़ी देर बाद में यह रोड़ी नहीं रहेगी जब ना रहेगा बांस क्या बोलते हैं नहीं बज़ेगी बासूरी तो जब यह बांस ही टूट जाएगा यहां से तो बांसूरी तो नहीं बज़ेगी और इधर बया यह मोटा हो जाएगा क्योंकि इधर copper deposit हो रहा है इसके एलेक्र लाइटिंग लाएं मैं लाइन को बैलेंस करेंगे जो इसके आइन को बैलेंस करेंगे तो उसके लिए आता है salt breeze नाम सुना है क्या लवन से तू सुना है नाम नहीं सुना है क्या लवन से तू का यहां पर cotton लगी होती है तो बोलते है salt breeze लवन से तू क्या बोलते है लवन से तू जिसमें बरे होते हैं वैदूत अपगठे वैदूत अपगठे अपगठे लैक्ट्रोलाइटिक सॉलुशन और इसके अंदर प्रेजेंट होती है एगार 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 सेल प्रेजेंट होती है क्या होती है एगार एगार जैसे इसमें हो गया क्यानो 3, HCl, KCl, क्या एलेक्ट्रोलाइटिक है अगर भया हमने कहा पो की सर जब इधर क्या होंगे जिंक की कम्या जाएगी तो जिंक में किसकी कम्यारे जिंक प्लस 2 में जा रहा है तो प्लस 2 आइन बढ़ रहा है तो इसको balance करने के लिए इधर क्या चाहिए अरे positive बढ़ रहा है तो इधर क्या चाहिए Positive है तो negative वाला चाहिए इधर जैसे ये टूटेगा K। और Cl माइनस तो ये इसको balance करने के लिए इधर आएगा जितने आएन इसके जाएंगे उतने आयन प्रोवाइड कर वाएगा मालो जेंग प्लस टू है तो टू के प्लस आजाएगा एद एदर इस दर कौन ऐन चाएगा ऑपहें तो यह लवन से तू क्onneसी करता है इसके इनवन सर्किट को इंत करने का काम है करता और elf लुब से लवन से अंध नहीं होगा तो यह भैलेंस नहीं होगा तो यह थोड़ी देर հहाद ये सेल काम करना बंध आर strengthened कि और कि लिए यह सब ए है और इस एगार से लावन से तो के बारे में आपके पॉइंट आ सकते हैं तो इसको उल्टे यू सेब की ट्यूब होती है इसमें एलेक्टोलाइट बरे होते हैं एगार एगार जेल होती है इसके कॉर्णर पे रूई लगी होती है और इसका काम होता है सेल को बैलेंस करना और इ आगे इसकी कुछ reaction बता देता हूं जैसे अपने क्या लिखा at anode आट पर क्या हुआ था जिंक था वो किसमे जा रहा था zn plus 2 में और at cathode पर क्या हो रहा था जो copper plus 2 था वो किसमे जा रहा था copper solid में इसने two electron donate किये और इसने दो electron कर जाएगा तो cell reaction क्या जाएगी क्या जाएगी वहिया RSS ZN plus Cu2 plus gives ZN 2 plus Cu solid यह आगई cell अभी किरिया क्या बोलते हैं से cell अभी किरिया और यह है half cell reaction यह क्या है half cell reaction earth cell अभी किरिया और यह भी earth cell अभी किरिया है क्या है half cell reaction और जब इन दोनों को जोड़ देंगे अनोडोर कैथोड को तो total जो complete cell reaction अपने को मिलेगी ZN 2 देखो यहाँ पे 0 ता 0 से plus 2 में जा रहा है oxidation number क्या हो रहा है increase हो रहा है बढ़ रहा है मतलब इसका oxidation हो रहा है क्या हो रहा है oxidation हो रहा है यह plus 2 से 0 में जा रहा है oxidation number अंक में कम ही हो रही है मतलब इसका reduction है हो रहा है तो यह पूरा Daniel cell है पहले इसकी आपको बनावट लिखनी होती है फिर पूरा setup बनाना होता है फिर point लिखनी होती है कि जो धारा है वो किदर से किदर को जा रही है cathode से anode की ओर और electron किदर जाते है और electron किदर से जा रहे है anode से cathode की ओर anode कैसा है negative charge cathode कैसा है positive charge और 11 सेत्यों का काम क्या है किस तरीके से reaction हो रही है वो सब आपको पता नाइस हो और फिर cell reaction लिखनी है लिखनी है नेट भी गिरिया वो आपको मैंने लिखके बता दी तो कल इसके notes आप यहां तक तयार करके लाओगी पुरा setup बना करके लाओगी और complete करके लाओगी तिक है आगे होंगे आपकी सब्सक्राइब